नीलम हरीपुरांग बिशफ जिन की गवाई है इनकी सास का एक पैर बहुत ज़्यादा खराब हो गया था और उसमें रेशा पड़ गया था तीन महीने से ये दवाईयां भी दिला रहे थे फिर भी उन्हें अराम नहीं आ रहा था डॉक्टर बोल रहे थे कि ये पैर सही नही हमें हलेलुया अलेलुया और इनकी दूसरी घवाई है इनकी सास का सास बहुत ज्यादा फूलता था डॉक्टर के पास गए तो डॉक्टर ने कहा कि सास वाली तीन नाडियां ब्लोक हैं पिर इन्होंने प्रॉफट सुमन जी से प्राथना करवाई उसके बाद इनकी सास बि और सभीकोज मिरन धुः सास है। और उसमें रेशा नहीं निकलता था, पूरा रबड का रबड बन गया था और फिर डॉक्टर के पास लेकर गए, वो कहते ये तो सही नहीं होगा ये बहुत दौाई खानी पड़ेगी, तब ही ये सही होगा तो फिर हमने भी गर में ही सब कहने लगे, ये तू तो सुगर का ब्रेज नहीं करती और इसके कारण तेरा सुगर नहीं, जितने दिन तेरा सुगर नोर्मल नहीं होगा और तेरा पाउं ढीग नहीं तो तेरा पेर कटवाना ही पड़ेगा तो अमने फिर यहां पराथना करवाई प्रोफट सुमंदी भया से और पराथना करवाते ही इनका पेर बिलकुल सही हो गया अपना परमेश्वर का धन्यवाद करती हूं अब ठीक है बिलकुल नहीं आ रहा था तो हमने फिर डोक्टर के पास सुबह सुबह रोज डोक्टर के पास लेकर जाते थे वो कुछ नहीं बताते थे वो एसे ही कहते थे का इन दुआ सायना इसके वज़े से इनका सांस भूल रहा है तो फिर हमने भी रिपोर्ट करवाई हम हब और लेकर गए तो वहां पर डोक्टरों ने बोला कि आप बठिंडे ले जाओ और एक लाक रुपया जमा पहला करवाना पड़ेगा और तब ही आपकी रिपोर्ट होगी तो हम बठिंडे लेकर गए अगरें लेकर हम कोई नहीं तो खैनल दे लेकर जाओ तो फिर वहां पर ड़ा नीम खांगे यह तो भूत रिस्क की बात अगर आप कह पो इनने भागा नहीं तो आप गर पर ले जाओ कि तो फिर हम कौई गल नहीं पिर सब सेहन करवा दिए और जाइते हैं Mic Adam जे बचेगी तो हिं ए ज हमारी जे इनके बचने से चांस नहीं है, तो फिर भाया जी ने प्राथना करी, प्रफट सुमन्दीप ने, तो इनका भी वो स्टेड भी पलवाए थे, दो नाडियां तो स्टेड भी डिलवा दिये थे, और एक जमाही बरीग थी, उसमें तो नहीं, वो डॉक्टर कहते है कि वैसे तो स फिर इनका सांस बहुत ज़्यादा फूल रहा था, तो हम दूसरे दिन फिर भी ठिंडे लेकर गए, तो उन्होंने दाखल कर लिया, और रिपोर्ट करते रहे, और कल दूसरे दिन अगले सुभा जो डॉक्टर नो बज़े आये थे, तो वो बोलने लगे, इनके तो करवानी पड़ेगी, फिर होर जा, दूसरे दिन, तीसरे दिन होर डॉक्टर आया, तो कहते हैं, गुर्दा तो सही है, और फिर इनका विपी बढ़ रहा था, कभी गट रहा था, सुगर कभी तो पचास हो जाता था, और कभी कभी तो एक गंटे बाद मैं साड़े चार सो हो लेगा, तो हम जादा बहुँ जादा परशान हो गए थे, हमने घर पर फोन किया था, हमारे पास तो भी नंबर नहीं था, तो हमने घर पर फोन किया भी आप प्राथना करवाओ हमारे लिए, तो हमने फिर रादे अंकल भाया से भी किया और प्राथना करवाने के लिए, तो तो अमारा भी नंबर नहीं मिल रहा था, तो भाया जी ने आपको प्राथना के लिए बोला, तो हमने फिर प्राथना करवाई, और प्राथना करवाते ही, हमें छुट्टी भी नहीं मिल रही थी, तो वो छुट्टी भी दे दी हमें, मैं प्रमेश्वर का धन्यवाद करती हू कि परमेश्व का धनेवाद करते हैं तो देखे घर के लोग कहते थे इसका पैरी काटना पड़ेगा नहीं तो और उसको भी प्रभीश्व मसी ने चंगा किया और जो बकी रोग थे मिंट में तो कभी कहते भी एकदम पचास हो जाती थी एकदम शुगर कभी साड़े-चारस हो और प्रभीश्व मसीजी ने चंगा किया प्रभीश्व मसीगा धनेवाद करते हैं हालेलुया